दोस्तों stock market में successful होना चाहते हैं तो कुछ core concept है कुछ universal rules होते हैं मैं पंकजे नो universal rules पर सबसे जादा focus करना चाहता हूँ 20 सालों से market में में टिका हूँ यहाँ पर मैंने अपने सामने कितनी ही लोगों को आते और जाते हुए देखा और कई सारे जादूगर ऐसे आए जो एक-एक महीने में 10-10 लाक रुपे बनाएं लेकिन तीसरे महीने में उनका सुपड़ा साफ हो गया और किस्सा खतम हो गया तो कभी-कभी हम कहानिया सुनाने वाली कहानी बनाने की बात करते हैं चलो हम बाते करें और लोग अभी हमको देखते रहें आखे फाड़के लेकिन मैं यहां जिम्मेदारी से वह बात करना चाहता हूं कि दस साल बात भी आप इस बात को सुनेंगे तो आपको सही साबित होगी एक 15 साल का लड़का 20 साल का लड़का सुने तो हो सकता है थोड़ा सा उसको लगे कि नहीं है उतना एक्साइटिंग नहीं लग रहा है इनकी बाते क्योंकि यह 500 यह पांच-जार करोड की बात नहीं कर रहे है 30-30-40 साल का आद में सुनेगा तो वो समझेगा कि हाँ है यह बेटर है पचास-पचपन साल के इंसान को तो समझ में आ जाएगा कि मैं जो कह रहा हूं वो कितना जादा रिलेवेंट और सच है उन्होंने अपनी जिन्दगी में वो गलतियां की है और उसका खामियाजा भी बुखता है तो इसलिए मैं कोशिश करता हूं कि हर एक जनरेशन के लोगों को आज अगर कोई बात सुनने को मिल जाए तो समझो कि बाल्टी रस्टी से बन चुकी है अब ये बाल्टी तली में भी चली जाएगी लेकिन कभी न कभी रस्टी खीचने पर बाल्टी भी बाहर आ जाएगी क्योंकि हमने जो कुछ भी सही चीज सुन रखी है वो काम करने लग जाती है कोई भी अच्छी चीज़ आपके दिमाग में डाल दी तो बीच डाल दी है आप वो पेड़ बनेगा ही बनेगा देर से बने जल्दी बने यह अलग बात है जैसा महौल बनेगा बात बनेगी तो मैं यहाँ पे एक कहानी सुना रहा हूँ बहुत इंपोर्टेंट कहानी है बच्पन से मैंने सुनी मुझे बहुत मज़ा आ गया एक बुद्ध संत थे एक भिक्चू थे बुद्ध भिक्चू वो अपना पूरा ज्यान उन्होंने गठा किया पता नहीं कितने शास्तरों के स्टड़ी की कितना ध्यान वियान किया तो उनको कुछ ऐसा इंसाइट मिला कि उनको लगा मैं भी एक किताब लिखता हूँ एक कमाल की किताब लिखने के लिए वो मेहनत करते गए और आट-दस साल से लगातार वो किताब लिखते चले जा रहे थे पहले किताब लिखना, पब्लिश करना ये बहुत बड़ी बात थी आज की तरह ऐसा नहीं था कि आपके पास ब्लॉगर, ब्लॉगर और अपने आपको एक्सप्रेस करने के पचासु तरीके हैं ये बात अलग है कि बुद्ध कम लोग ही जिनके पास कहने के लिए कुछ है क्योंकि वो सुनने में देखने में ही बिजी है तो वो लिखते गए आट-दस सालों से लगातार उन्होंने पैसा भी कठा किया कि अब इसका प्रकाशन करवाया जाएगा और इसको ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक पहुचाने के लिए प्रयास करूंगा लेकिन आचानक फिर गाव में क्या हुआ गाव में आगया अकाल तो अकाल आगया तो जितना पैसा उन्होंने एकठा किया था उन्होंने का मेरा grant तो ठीक है अपनी जगा पर लेकिन अभी इनसानों को जरूरत है इस पैसे की तो उन्होंने लोगों की भुक मिटाने के लिए पैसा बाट दिया और फिर वो अपनी मेहनत में लग गया फिर पैसा चुटाते चुटाते दस साल लग गये फिर उन्होंने और मेहनत की बही और मेहनत करूगे तो हो सकता है कि आप और थोड़ा refine हो जाओ आपको एक next level की चीज मिल जाए हो सकता है पहले जो आप कहना चाते थे अब उससे कई ग प्रवाद करना जरूरी है फिर उनकी मदद करना जरूरी है फिर उनकी मदद के लिए उन्होंने जो पैसे गठा था वो बाढ़ दिया अब आप सूचे पैशेंस किस लेवल का है दस साल फिर आगे चले गए फिर वो अपना स्टड़ी करते रहे और उनके अंदर यही बात थी कि कोई बात नहीं काम जब होना होगा तब हो जायेगा मैं जिस वक्त जो सही है वो करने की कोशिश कर रहा हूँ तीस साल बात जब उनका गरंत छपा तो उसमें इस लेवल की गहराई आ चुकी थी कि जो वो खुद भी सपना नहीं देख सकते थे और जो कुछ निकल के सामने आया लोग बिल्कूल सर माथे पे लेके घूम रहे थे क्योंकि वो एक जिन्दा इंसान को देख रहे थे जो उस किताब से काफी बड़ा कद बना चुका था तो दोस्तों एक इन्वेस्टर की तरह मैं आपसे ही बात करता हूँ कि लोग जब इन्वेस्मेंट की बात करते हैं और दोजार पाँच हजार एक लग करोड की बात सुनके सब चले आते हैं जुन-जुनवला साब के गुजर जाने की खबर आई तो लोगों को उनका नाम तो बात में याद रहेगा जादा याद रहेगा 48,000 करोड आजकल बच्चे जितने छोटे हैं उतनी ही बड़ी-बड़ी बाते उन्होंने सुन लिए तो उनके फिताजी अगर उनके पास 10 ला उठाला है आज़ी लेनी थी 50,000,000 कि उनको तो पता नहीं कि लाख रुपए भी बचाया है कमाया के से जा सकते हैं तो जितना बचकाना होता है इंसान उतना ही ज्यादा उतावलब होता है और पेशेंस धीरे-धीरे डेवलब होता है दोस्तों मैं को लगता नहीं कि कोई प पड़ जाएगा तो हमने का एकाथ साल मैं अच्छा प्रिश एक साल बोले पांच साल रख लोगतों और मजार बोले पांच साल किसने देखे और दस साल बीस साल तीस साल की बात करेंगे तब तक तो वो कहेंगे कि दुनिया भी बचेगे की नहीं हम भी बचेगे की नहीं औ इसलिए आप अपने बच्चे और बीवी और परिवार के भविश्य के लिए इस सारी चीज़ें कर रहे हो और जब stock market की बात आती है या किसी और asset class की investment की बात आती है तो हम इस तरह की बाते बनाने लगते हैं आप अपने उपर खर्च करने वाले होते तो फिर तो आप इससे बेतर quality of life जी सकते थे आप अपने उपर आदा पैसा खर्च करते आदा परिवार पर करते पर फिर ऐसा क्यों हो रहा है कि 90% आप परिवार पर खर्च कर रहे हैं कि आप उनकी वेतर ही उनका भविश्य चाहते हो तो जब उनका भविश्य चाहते हो तो आम का पेड़ लगाते वक्त यह मत सोचो कि मैं खाऊंगा कि मेरे बच्चे खाएंगे या उन बच्चों के बच्चे खाएंगे असल बात यह जरूरी है कि आप अगर अभी से लॉंग साइड फार साइटेड होके शॉर्ट साइटेड मत होईए निकट दरिष्टी वाली बात नहीं होनी चाहिए थोड़ा दूर का सोचके और अभी कुछ ऐसा इन्वेस्ट कर रहे हैं जिससे आपकी जिंदगी नहीं बदल रही है तो इतना जादा कुतरक करने की बहुनाओं को खतम कर देना चाहेंगे तो ध्यान रखना है इस बात का मैंने अभी चुक कहानी सुनाए उस कहानी में आपने देखा कि अगर दस साल रखा तो फाइदा हुआ बीस साल या तीस साल अगर आपने किसी स्टॉक को रख लिया ना कोई भी अच्छा स्टॉक जहा पेशा हो जाएगा कि आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते जैसे विप्रो की कहानी थी 1980 में जिन्हों ने 130 का खरीदा दो तीन साल बात भी वह 200 या 300 रुपए में बिक रहा था मोमेंट आते जाते रहे तें फिर नीचे चला गया फिर उपर आ गया पर बीच में बोनस मिलते है स्प्लिट होता रहा धीरे-धीरे सो शेयर 6 लाग शेयर हो गए 2007 तक और 13,000 रुपए 13 करोड नहीं 130 करोड नहीं 330 करोड रुपए बन गये थे तो 30 साल तक रुखने के बाद जो आपको पैसा मिलेगा वो पैसा इतना बड़ा है जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकत है तो दोस्तों यह जो पैसेंस है यह पैसेंस में हर साल की एक एक एक्ट्रा कीमत है हर डिकेड मतलब में कई बार ऐसा बोलता हूं कि आप अपने बच्चों को इसकुल की फीज दे रहे हैं तो एक बच्चे पर आपकर महिने का 2,000-5,000 खर्च कर रहे हैं एक और बच्चा ह आने वाली तीन पीडियो का भी काम करने के ज़रूत नहीं पड़ेगी अगर आपको इस बात पर यकेन नहीं होता है तो trendline.com में super star investors की list जाके देखिए उनके portfolios देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि क्या possibility है stock market में शुरुआत करने के कई बार लोग समझ रहे हैं यह optional है पर मैं बोलनों essential है अगर आपको मेंगा इधर को हराना है inflation rate को हराना है तो आपको stock market में आना ही पड़ेगा और पैसा केसे लगाना है वह अगर मुश्किल भी है तो उसको समझना ही पड़ेगा दूसरा कोई रास्ता ही नहीं है अगर आपको 8-10% के inflation rate को 17-18% या 15% से हराना है तो equity ही एक एसी जगह है जहां पर आप टुकड़े टुकड़े में investment कर सकते हैं thank you very much bye bye